नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel साहित्यशाला में। नेट पाठ्यक्रम में लगे कहानियों, उपन्यासों, नाटकों की श्रृंखला में आज हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं जयशंकर प्रसाद की कहानी लेकर के आकाशदीप। आकाशदीप कहानी जयशंकर प्रसाद की अप्रतिम कहानियों में से एक है, जिसका प्रकाशन 1928 में स्वतंत्र रूप से हुआ था। इसके पश्चात आकाशदीप नाम से ही इनका एक कहानी संग्रह आया, जिसमें आकाशदीप सहित 19 कहानियां संग्रहित थीं। आकाशदीप कहानी जयशंकर प्रसाद की अप्रतिम रचनाओं में से एक है। काव्यात्मकता इस कहानी का प्रमुख गुण है। प्रेम और घृणा का जैसा मणिकांचन संयोग हमें इस कहानी में मिलता है, वैसा ही हम प्रसाद की अन्य रचनाओं में भी देखते हैं, लेकिन इस भावना को इस कहानी में बहुत ही उत्कृष्ट ढंग से उजागर करने का प्रयास प्रसाद जी ने किया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस कहानी के प्रमुख पात्रों के बारे में। तो इस कहानी के प्रमुख पात्रों में सबसे पहला पात्र जो है वो है चंपा। ये नायिका प्रधान कहानी है, तो इसकी प्रमुख पात्र चंपा है, जो जाह्नवी नदी के तट पर चंपा नगरी की एक क्षत्रिय बालिका है। वणिक मणिभद्र की पाप वासना के कारण चंपा उसके समुद्री यान पर बंदी बना ली जाती है और चंपा के पिता मणिभद्र के यहाँ प्रहरी का ही काम करते हैं, जिनकी मृत्यु एक जलदस्यु के कारण हुई थी। और चंपा जो है वो अपने पिता की मृत्यु का कारण बुद्धगुप्त को मानती है और बुद्धगुप्त के ही आक्रमण के कारण ही उसके पिता की मृत्यु हुई थी, तो उसे ऐसा लगता है कि मेरे पिता की मृत्यु का कारण बुद्धगुप्त ही है। तो इस प्रकार से वो बुद्धगुप्त से कालांतर में प्रेम भी करने लगती है और इस तरह से इस कहानी में प्रेम और घृणा का जो संयोग जिसकी मैं अभी बात कर रही थी, वो संयोग इसमें दिखाई देता है और ये चंपा के जीवन में एक स्थायी पीड़ा की तरह रहता है। इस कहानी का नायक हम बुद्धगुप्त को मान सकते हैं, जो ताम्रलिप्त का एक क्षत्रिय है, बहादुर वीर पुरुष है। इसी ने चंपा को और स्वयं को मणिभद्र के चंगुल से मुक्त कराया था। मुख्यतः ये जलदस्यु है और इसका काम जो है वो समुद्र में आने वाले जहाज़ों को लूटना होता है, लेकिन कालांतर में चंपा से मिलने के उपरांत उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है और वो जलदस्यु की अपनी वृत्ति को छोड़ करके व्यापार करने लगता है और एक प्रेमी के रूप में उसका व्यक्तित्व उभर करके सामने आता है।
इस कहानी में एक अन्य पात्र मणिभद्र है, जिसे हम इस कहानी का खलनायक कह सकते हैं। इसने चंपा और बुद्धगुप्त को बंदी बनाया था। इसके बाद इस कहानी का एक और पात्र है जया। जया जो है, वो चंपा की मित्र कह सकते हैं, जिसको बुद्धगुप्त उसकी सेविका के रूप में नियुक्त करता है। आदिवासी युवती है ये, और इसका अधिकांश समय चंपा के साथ ही व्यतीत होता है। उसकी आज्ञा का पालन करती है चंपा बहुत अधिक चंपा से जया बहुत अधिक बात नहीं करती है और कहानी में संवादों के माध्यम से ही उसके चरित्र का विकास दिखाया गया है। अब जानते हैं कहानी की कथा वस्तु को संक्षेप में बताने का प्रयास करूँगी। आकाशदीप कहानी का प्रारंभ होता है समुद्र में एक जहाज़ पर, जहाँ पर बुद्धगुप्त और चंपा दोनों मणिभद्र के बंदी बने हुए हैं। दोनों ही प्रवासी भारतीय हैं। चंपा के पिता जलदस्यु बुद्धगुप्त के यहाँ, माफ़ कीजिएगा, बुद्धगुप्त नहीं, मणिभद्र के यहाँ प्रहरी का काम करते हैं और उसी पोत पर बुद्धगुप्त आक्रमण करता है और उस आक्रमण में चंपा के पिता की मृत्यु हो जाती है और जिसका जिम्मेदार चंपा जो है वो बुद्धगुप्त को ही मानती है। वहाँ पर मणिभद्र जो होता है उसकी कुदृष्टि चंपा पर पड़ती है और वो चंपा को बंदी बना लेता है और उसको अपने यहाँ कैद करके रख लेता है। बुद्धगुप्त भी वहीं पर बंदी था। तो चंपा जो है वो बुद्धगुप्त को की सहायता से दोनों लोग मुक्त होने का प्रयास करते हैं और जैसा कि कहानी के प्रारंभ में ही हम देखते हैं कि दोनों के संवाद से ही कहानी का प्रारंभ होता है है ना? चंपा उसको पूछती है कि क्या मुक्त होना चाहते हो? और कहता है कि हाँ कैसे? फिर दोनों लोग योजना बनाते हैं और इस प्रकार से दोनों लोग एक छोटी नाव पर अधिकार करके उस नाव के नाविकों और प्रहरियों को नष्ट करके नाव पर अधिकार कर लेते हैं और नाविक को अपने अनुसार चलने के लिए बाध्य कर देते हैं और नाव पर चल करके वो एक नए द्वीप पर जाकर पहुँच पहुँच जाते हैं और वहाँ पर उनको पता चलता है कि उस द्वीप का कोई नाम नहीं है तो बुद्धगुप्त जो है उस द्वीप का नाम चंपा द्वीप रख देता है। बुद्धगुप्त ने अपने परिश्रम, पुरुषार्थ से बाली, जावा और चंपा द्वीपों इत्यादि की व्यवस्था बनाई है और चंपा को इन सभी द्वीपों की रानी बना देता है। बुद्धगुप्त चंपा को अपनी हृदयेश्वरी मानता है और चंपा जो है वो उसको अपने पिता का हत्यारा समझने के कारण उससे पृथक रहना चाहती, उससे दूर दूर रहना चाहती है। चंपा के हृदय में प्रेम और घृणा दोनों के ही भाव उमड़ घुमड़ रहे होते हैं। बुद्धगुप्त उसको बाद में बताता है कि उसके पिता की मृत्यु चंपा के शस्त्र प्रहार से नहीं, बल्कि एक दूसरे दस्यु के प्रहार से हुई थी। लेकिन चंपा अपने प्रेम को दबा करके उसके विवाह प्रस्ताव को भी अस्वीकार कर देती है, क्योंकि वह विवाह न करने का व्रत पहले ही ले चुकी थी। बुद्धगुप्त एक निराश प्रेमी की तरह चंपा से आज्ञा लेकर के स्वदेश लौट जाता है और चंपा उसको कहती है कि तुम चले जाओ नाविक और तुम जा करके अपना जीवन पुनः प्रारंभ करो। चंपा उसी द्वीप पर रह जाती है और चंपा वहाँ रह करके अश्रुपूर्ण नेत्रों से उसे जाते हुए निहारती है और द्वीप पर आजीवन एक स्तंभ पर दीप जलाती रहती है। और ये द्वीप आकाशदीप कहानी का जो शीर्षक है, ये शीर्षक भी प्रतीकात्मक रूप में लिया गया है। आकाशदीप जो है वो द्वीप है जो चंपा की माँ भी कभी जलाया करती थी अपने भटके हुए नाविक को सही रास्ता दिखाने के लिए। तो इस तरह से इस कहानी में ये भी कह सकते हैं कि स्वदेश को आज़ाद कराने के लिए, अपने देश की आज़ादी के लिए उस समय, जिस समय ये कहानी प्रसाद जी ने लिखी थी, उस समय भी देश का वातावरण इसी तरीके का था कि हम परतंत्र थे तो वहाँ पर अपने देशवासियों को आज़ादी की लड़ाई में आगे बढ़ने के लिए, उनको स्वतंत्रता संग्राम में जुड़ने के लिए, प्रेरित होने के लिए प्रसाद जी ने इस कहानी को लिखा, ऐसा भी हम मान सकते हैं। स्वदेश प्रेम की भी भावना इस कहानी में दिखाई देती है। तो ये जो दीप जलाना है, आकाश दीप जो इसका जो शीर्षक है, वो यही बताता है कि जो भटके हुए लोग हैं, जैसे दल जलदस्युओं के लिए तो ये कहा जा सकता है कि वो अपनी उस दस्यु प्रवृत्ति, दस्यु का मतलब लुटेरा होता है, तो अपनी इस लुटेरे प्रवृत्ति को छोड़ करके वो लोग अच्छे काम करें और अपना जीवन सही ढंग से, सही तरीके से बिताएं। और साथ ही जो लोग उस स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने से पीछे हट रहे थे या जो लोग निष्क्रिय लोग थे, उन लोगों के लिए भी प्रसाद इस कहानी के माध्यम से एक संदेश छोड़ते हैं कि उन भटके हुए लोगों को भी सही रास्ता दिखाने का प्रयास इस कहानी के माध्यम से प्रसाद जी ने किया है। इस कहानी का कथानक में हम इस रोचकता को सुसंगठित, इसके जो इसका संगठन है कहानी का, उसको देख सकते हैं। जिज्ञासा आरंभ से ही कहानी में एक स्थान ग्रहण कर लेती है और जिज्ञासा देखिए वहीं पर बन जाती है जहाँ पर इस कहानी में पता चलता है कि जब दोनों लोग आलिंगनबद्ध होते हैं तो बुद्धगुप्त को पता चलता है कि उसका दूसरा साथी एक स्त्री है और कहता है कि तुम स्त्री हो, तो कहती है चंपा कि क्या स्त्री होना कोई पाप है। बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है कहानी का, परीक्षाओं में पूछा भी गया है इससे पहले एक दो बार।
तो इससे इस कहानी में रोचकता बनी रहती है। कथावस्तु संगठित है और इसमें प्रारंभ से लेकर के अंत तक चरम अवस्था और अवसान का क्रमिक संयोजन दिखाई पड़ता है। प्रेम, आदर्श, व्रत, त्याग और मानव हृदय के स्वाभाविक गुणों का सुंदर सामंजस्य कथाकार ने इस कहानी में प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। अब बात कर लेते हैं इस कहानी की भाषा शैली के बारे में। आकाशदीप कहानी की भाषा संस्कृत शब्दावली से युक्त शुद्ध साहित्यिक भाषा है, जो कि प्रसाद की भाषा का एक विशिष्ट गुण भी कह सकते हैं। तत्सम शब्दों की प्रधानता दिखाई देती है। भाषा में प्रसाद की छाया स्पष्ट दिखाई देती है। आलंकारिकता, लाक्षणिकता, सरसता, भावुकता इत्यादि गुणों का समावेश हम इनकी भाषा में स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। और साहित्यिक भाषा का ऐसा सौंदर्य जो प्रसाद की रचनाओं में मिलता है, वो कहीं ना कहीं हमारे हृदय को मोह लेता है। कुछ उदाहरण प्रस्तुत करती हूँ। तारक खचित नील अंबर और नील समुद्र के अवकाश में पवन उधम मचा रहा था। अंधकार से मिलकर पवन दुष्ट हो रहा था। समुद्र में आंदोलन था। नौका लहरों में विकल थी। एक अन्य उदाहरण, चंद्र के उज्जवल विजय पर अंतरिक्ष की शरद लक्ष्मी ने आशीर्वाद के फूलों और खीलों में बिखेर दिया। एक और उदाहरण, पश्चिम का पथिक थक गया था, उसका मुख पीला पड़ गया था। अपनी शांत गंभीर हलचल में जलनिधि विचार में निमग्न था। वह जैसे प्रकाश की उन्मीलन किरणों से विरक्त था। अब बात कर लेते हैं इस कहानी के उद्देश्य के बारे में। तो इस कहानी में देश प्रेम और मानव प्रेम के आदर्शों को स्पष्ट किया गया है। प्रसाद जी का जो आदर्शवादी विशिष्ट गुण है, वो यहाँ भी स्पष्ट दिखाई देता है। चंपा और बुद्धगुप्त के हृदय में वैयक्तिक प्रेम भी पनप जाता है, किंतु यह प्रेम कहीं भी अश्लीलता की सीमा को छूने भी नहीं पाया है। इसमें वियोग और त्याग की यह प्रेम जो इनका है, वो वियोग और त्याग की अब अग्नि में तपकर पवित्र बन गया है। देश प्रेम और मानव प्रेम का संकल्प पूरा करने के लिए ही कथाकार ने चंपा को सुदूर द्वीप में छोड़ दिया है, जहाँ पर निरीह और भोले भाले प्राणियों के दुख में सहानुभूति और सेवा के लिए चंपा जीवित रहती है और बुद्धगुप्त को वियोग की धरोहर देकर स्वदेश वापस लौटा देती है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो चंपा है, चंपा भी उन द्वीप के लोगों के लिए भी आकाशदीप के ही समान है, क्योंकि उनके जीवन को प्रकाशित करती है, उनका द्वीप के जो लोग होते हैं, उनका कोई रक्षक नहीं होता है तो चंपा उनका रक्षक, उनकी प्रहरी और उनकी सेवा करने वाली बन करके उसी द्वीप पर रह जाती है। तो इस तरह से आदर्श प्रेम को इसमें दिखाया गया है। बुद्धगुप्त को कभी भी किसी भी अवसर पर उत्तेजित और अपने बल का प्रयोग करके अपनी प्रेमिका को पाने का इच्छुक नहीं दिखाया गया है। इस प्रकार से प्रसाद जी ने अपनी इस कहानी में आदर्शवाद की पूरी तरह से स्थापना करने का प्रयास किया है। अन्य विशेषताएँ इस कहानी की जो हैं, वो कल्पना और ऐतिहासिकता का जो संयोग इस कहानी में दिखाई दे रहा है, उससे भी इनकार नहीं किया जा सकता है। कहानी के शीर्षक की सार्थकता की बात करें तो अभी मैंने बताया कि कहानी का शीर्षक वो पूरी तरह से सार्थक है। कहानी का समूचा कथानक चंपा के ही चरित्र के चारों ओर घूमता रहता है और आकाशदीप उसका प्रेरणा स्रोत है। और आकाशदीप की ही भांति चंपा का प्रेम भी निष्कलुष, एकाकी और दूर देश का वासी बना रहता है और वह आजीवन भटके हुओं को रास्ता दिखाने के लिए आकाशदीप जलाती रहती है, जिस तरह से उसकी माँ कभी जलाया करती थी। तो इसमें देखिए, इसमें परंपरा के प्रति प्रेम भी प्रसाद जी ने दिखाने का प्रयास किया है कि जो हमारी संस्कृति है, जो हमारी सभ्यता, जो हमारी धरोहर है, उसको भी बचाने का प्रयास करते हुए कहीं ना कहीं प्रसाद जी इस कहानी के माध्यम से दिखाई पड़ते हैं कि उसकी माँ जो है वो दीप जलाया करती थी तो उनकी उसी परंपरा को जीवित रखते हुए चंपा भी भटके हुओं को रास्ता दिखाने के लिए दीप प्रज्वलित करती रहती है। बात कर लेते हैं इस कहानी के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो हैं वो कि कर्तव्य के सामने प्रेम का बलिदान, आदर्शपूर्ण प्रेम का उद्घाटन, हृदय परिवर्तन का चरित्र, सेवा भाव, प्रेम, साहस और त्याग से परिपूर्ण कहानी, एक निडर साहसी अपने कर्तव्यों के प्रति अडिग लड़की की कहानी और कहीं ना कहीं असफल प्रेम की कहानी, मानव प्रेम, देश प्रेम के आदर्शों को चित्रित करती हुई कहानी। अब इस कहानी के कुछ प्रमुख कथन। चंपा का कथन है, क्या स्त्री होना कोई पाप है? बुद्धगुप्त का कथन, मैं भी ताम्रलिप्त का एक क्षत्रिय हूँ। बुद्धगुप्त का ही अगला कथन है, जब इसका कोई नाम नहीं तो हम लोग इसे चंपादीप कहेंगे। बुद्धगुप्त कहता है, तुम मेरी प्राणदात्री हो, मेरी सर्वस्व हो। चंपा का कथन, तुमने जलदस्यु वृत्ति छोड़ दी, परंतु हृदय वैसा ही अकरुण, सतृष्ण और ज्वलनशील है। चंपा की माँ का कथन है, भगवान मेरे पथभ्रष्ट नाविक को अंधकार में ठीक पथ पर ले चलना। चंपा के पिता कहते हैं, उनका कथन है चंपा के पिता का, साध्वी, तेरी प्रार्थना से भगवान ने संकटों में मेरी रक्षा की है। चंपा का कथन है, जल में बंदी होना कठोर प्राचीरों से तो अच्छा है। चंपा का ही अगला कथन है, जब मैं अपने हृदय पर विश्वास नहीं कर सकती, कर सकी, उसी ने धोखा दे दिया, तब मैं क्या कहूँ। चंपा का ही अगला कथन, मैं तुमसे घृणा करती हूँ, फिर भी तुम्हारे लिए मर सकती हूँ। बुद्धगुप्त का कथन, इस जीवन की पुण्यतम घड़ी की स्मृति में एक प्रकाश ग्रह बनाऊँगा। अगला कथन बुद्धगुप्त का ही है, मैं तुम्हारे पिता का घातक नहीं हूँ चंपा, वह दूसरे दस्यु के शस्त्र से मरे। चंपा का कथन, कोई विशेष आकांक्षा हृदय में अग्नि के समान प्रज्वलित नहीं है, सब मिलाकर मेरे लिए एक शून्य है। बुद्धगुप्त का कथन है, मेरा पत्थर सा हृदय एक दिन सहसा तुम्हारे स्पर्श से चंद्रकांत मणि की तरह द्रवित हुआ। चंपा का ही अगला कथन, मेरे लिए सब भूमि मिट्टी है, सब जल तरल है, सब पवन शीतल है, कोई विशेष आकांक्षा हृदय में अग्नि के समान प्रज्वलित नहीं है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कथन थे इस कहानी के। अब इस कहानी के संबंध में विद्वानों के जो मत हैं उन पर भी एक दृष्टि डाल लेते हैं। सुरेंद्र चौधरी का कथन है कि आकाशदीप कहानी के संगठन को अनिवार्यतः क्रेप स्कूलर मान सकते हैं। लक्ष्मी नारायण लाल का कथन है, चरम सीमा की यह कलात्मक प्रवृत्ति हमें प्रसाद की प्रथम काल की कहानियों में ही देखने को मिलती है। नए कहानी के कहानीकार राजेंद्र यादव का कथन है, उनकी आकाशदीप पुरस्कार, वृतभंग, देवव्रत इत्यादि कहानियां प्रायः व्यक्तिगत भावना और स्थापित नैतिकता का द्वंद्व सामने रखती हैं। वहाँ विकल्प भावना और कर्तव्य का है। कभी यह कर्तव्य राष्ट्र प्रेम, कभी मठ मर्यादा और कभी पारिवारिक शत्रुता के निर्वाह का है। इस द्वंद्व में छटपटाती और उसमें कर्तव्य की ओर झुकती हुई उनकी कहानियों की नायिकाएँ अक्सर उस मानसिक स्थिति का शिकार है जिसे मनोविज्ञान में एम्बिवेलेंसी कहते हैं। अर्थात एक ही व्यक्ति या वस्तु के प्रति प्राण, प्यार और घृणा की समान तीव्र भावना का होना। मैं तुमसे घृणा करती हूँ जलदस्यु, लेकिन तुम्हें प्यार भी करती हूँ। वाली स्थिति की अभिव्यक्ति उनकी कहानियों में कहीं शब्दों में है और कहीं संकेतों में। अतिरिक्त रोमानी वातावरण कल्पित कथानकों के बावजूद प्रसाद हिंदी के पहले सफल कहानीकार हैं। तो ये राजेंद्र यादव का कथन था। एक अन्य कथन मधुरेश का है। प्रसाद की कहानियाँ एक ओर तो प्रेम के उदात्त रूप और सर्वस्व बलिदान में निहित साहस एवं शौर्य को रेखांकित करती हैं तो वहीं वे परस्पर दो विरोधी भावों के संघात और द्वंद्व को नाटकीय कौशल के साथ प्रस्तुत करती हैं। आकाशदीप कहानी में यह द्वंद्व प्रेम और घृणा के बीच में सम्मिलित है। तो इस प्रकार से ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आकाशदीप कहानी के संबंध में जो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किए हैं। और बहुत ही रोचक कहानी है, बहुत लोगों ने पढ़ी भी होगी और बहुत लोग इसको पढ़िएगा और कभी अवसर मिलेगा तो इस कहानी का वाचन करने का भी प्रयास करूँगी। और तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको हमारा ये कहानी की समीक्षा पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे चैनल को भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।